Hello guys, welcome to my channel Tarot and you. This is Manisha. Friends, आज मैं आपको एक और बात बताना चाहती हूँ एंजल वर्कशॉप के बारे में। देखिए, कल से स्टार्ट हो रही है, जल्दी से रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए अगर आपने नहीं करवाया तो। अगर आप चाहते हैं कि एंजल के बारे में जानना है, एंजल्स से किस तरह से हम प्रॉब्लम अपनी सोल्व कर सकते हैं, एंजल्स कैसे हम हेल्प लेते हैं, एंजल से हम कैसे बात करते हैं, एंजल्स के साइन कैसे समझते हैं, एंजल के नंबर हम कैसे समझते हैं, इसके लिए मैं गाइड करती हूँ इस वर्कशॉप में। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप जल्दी से, आज लास्ट डे है, आप आज ही रजिस्ट्रेशन अपनी करवा लीजिए, क्योंकि कल सुबह से मैं क्लासेस शुरू कर रही हूँ एंजल वर्कशॉप के लिए। मेरा कॉन्टैक्ट नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप अगर आप उस नंबर पे व्हाट्सअप करते हैं मैं आपको आगे की जानकारी वहाँ पे दे दूँगी। ठीक है, रुपीज़ इलेवन इलेवन में ये वर्कशॉप है, ग्यारह सौ ग्यारह रुपये। तो आप जल्दी से अपना रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए, ठीक है। और अब मैं स्टार्ट करती हूँ रीडिंग। टॉपिक आपको पता है कि current feeling of your partner. इस वक्त आप जिसके बारे में भी सोच रहे हैं वो आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, क्या फील कर रहे हैं, उनकी फीलिंग्स मैं आपको बताऊंगी। ठीक है, उनके दिल दिमाग में आपके बारे में क्या चल रहा है। यह है पाइल वन, आप देख लीजिए। अगर आपको ये रिंग पसंद आ रही है, पाइल वन के लिए है ये। यह है पाइल टू और यह है पाइल थ्री। चलिए मैं पाइल वन से रीडिंग स्टार्ट करती हूँ कि आपके पार्टनर इस वक्त आपके बारे में क्या सोच रहे हैं। एक सेकेंड। हम्म, देखिए, आपके जो पार्टनर है ना, ऐसा मुझे दिख रहा है कि जैसा वो, अ, कुछ दिनों से ऐसे हो रहा था कि बहुत दिनों से वो आपके बारे में ही सोचे जा रहे हैं, सोचे जा रहे हैं, सोचे जा रहे हैं, आप उनके दिमाग में हो, तो अब वो सोच सोच के थक गए हैं। अब वो इन सब चीज़ों से बाहर निकलने के बारे में सोच रहे हैं, आपके जो पार्टनर हैं। तो मुझे ऐसा भी दिख रहा है कि वो जैसे कि परेशान है किसी चीज़ की वजह से। कुछ लोग भी आपके रिलेशनशिप में इन्वॉल्व है, हो सकता है फैमिली इन्वॉल्व है, वो उन लोगों के बारे में भी सोच सोच के परेशान हो रहे हो, क्योंकि वो शायद कहीं ना कहीं आप दोनों के बीच में है। आप भी हो सकते हो, आपकी फैमिली बीच में है या उनकी फैमिली बीच में है। इन सब चीज़ों के बारे में वो सोच सोच के परेशान हो रहे हैं।
और यहाँ पे टू ऑफ कप दिखा रहा है, काफ़ी पॉजिटिव वाइब्स आ रही हैं। उनको इतना तो पता है कि वो आपसे प्यार करते हैं, ठीक है, ये बात वो बहुत अच्छे से जानते हैं। आप भी उनसे प्यार करते हो, ये बात भी उनको बहुत अच्छे से पता है। उनको पता है कि इससे बेहतर रिलेशन कोई नहीं है, ठीक है। इस वक्त वो यही सोच रहे हैं कि आपका ये रिलेशनशिप दोनों के बीच में जो कुछ भी है वो बहुत प्यारा रिलेशनशिप है और वो इस रिलेशनशिप को ख़त्म नहीं करना चाहते हैं। कोई भी नहीं चाहेगा इस इस तरह के रिलेशनशिप को ख़त्म करना। बट इतना मुझे दिख रहा है कि कुछ लोगों की वजह से वो आपके पास नहीं आ रहे हैं और वो आपको याद कर कर के थक गए हैं। इस वक्त उनकी एनर्जी मैं यही फील कर पा रही हूँ, ठीक है। देखती हूँ आपके बारे में उनके दिल में क्या है, उनके दिल में आपके बारे में क्या है। ओ, दिल तो उनका टूटा हुआ है। मैंने पहले ही बोला है कि वो थक चुके हैं, आपको याद कर कर के भी थक गए हैं, आपको प्यार कर कर के भी थक गए हैं। अगर आप सोचते हैं कि वो कहीं पे इंजॉय कर रहे हैं आपके बिना, ऐसा बिल्कुल नहीं है। और एक चीज़ और मैं बताना चाहती हूँ, जब हम कार्ड रीड करते हैं ना, हम बताते हैं एनर्जीज़ के बारे में। वो बातें जो सामने वाले के चेहरे से नहीं दिखती हैं, वो बातें जो सामने वाले के हाव भाव से हम नहीं समझ पाते हैं, वो चीज़ें पता चलती हैं हमको एक्चुअल में अंदर की बात क्या है। ये होती है TAROT READING। क्योंकि कई लोग मुझे बोलते हैं कि आप तो ऐसा बोल रहे हैं, वो तो ऐसा दिखते हैं। आप वो बातें मुझसे करते हैं कि सामने आपको क्या दिखाया जा रहा है, मैं आपको वो बता रही हूँ कि अंदर क्या है, ठीक है। आपको ऐसे समझना है इन सब चीज़ों को। तो ये वही एनर्जी है कि उन, उनका दिल बुरी तरह से टूटा हुआ है। मैंने बोला था ना कि उनके दिल में क्या है, उनके दिल में eight of oh sorry ten of swords की एनर्जी है। ये दिखा रहा है कि उनका दिल बुरी तरह से टूटा हुआ है क्योंकि वो आपसे अलग हैं। कुछ आप दोनों में सेपरेशन है, बात नहीं हो रही है आप दोनों के बीच में, ठीक है। ये वो रीज़न है जिसकी वजह से वो खुद बहुत ज़्यादा परेशान है, उनका दिल टूटा हुआ है, एग्जॉस्ट हैं, थक चुके हैं, पेन में हैं, उनको तकलीफ़ हो रही है। ये है उनकी दिल की बात। अब मैं आपको बताऊंगी उनके दिमाग में आपके लिए क्या है।
ओह, दिमाग में तो काफ़ी कुछ भरा हुआ है, सारा कचरा यहीं पे इकट्ठा किया हुआ है उन्होंने। यहाँ पे ये एनर्जी दिखी है कि उनके दिमाग में ये है कि जैसे कि वो ऑलरेडी कहीं और भी इन्वॉल्व हैं, जिनसे वो बच नहीं पा रहे हैं, पीछा नहीं छुड़ा पा रहे हैं। गुस्सा आता है उनको ये सोच सोच के। दिमाग में तो देखो कभी-कभी उनको फ्रस्ट्रेशन होता है, फ्रस्ट्रेशन होने लगता है क्योंकि एक के साथ वो इस हद तक इन्वॉल्व हैं कि पीछा नहीं छुड़ा सकते। ये उनकी फैमिली है, ये भी पॉसिबल है। यहाँ पे मुझे नेगेटिविटी दिख रही है कि वो नेगेटिव ज़्यादा सोचते हैं इस रिलेशनशिप के बारे में। कुछ नहीं हो सकता, कुछ नहीं बचा, हो ही नहीं सकता, उन्होंने फुल स्टॉप लगा दिया है इस रिलेशनशिप पे, क्योंकि शायद आप थ्री डी वर्ल्ड में कोई तो बड़ी ऐसी मजबूरी मजबूरी मुझे यही दिखती है कि वो ऑलरेडी किसी और रिलेशनशिप में हो सकते हैं जिनसे वो पीछा नहीं छुड़ा सकते। ये चीज़ उनको बहुत अच्छे से पता है। हो सकता है वो किसी शादी में है, ऐसी ऐसी शादी में है और वो उनको लगता है कि अब नहीं हो सकता, अब दोनों एक नहीं हो सकते। ये उनके दिमाग की बात है। दिल टूटा हुआ है पर दिमाग में प्रैक्टिकल सोच रहा है उनका, ठीक है। दिल की नहीं सुनी जा रही है, वो ज़्यादा इस वक्त दिमाग की सुन रहे हैं। पता है उनको कि आप उनसे प्यार करते हैं, वो भी आपसे प्यार करते हैं, कुछ नहीं हो सकता। रीज़न भी हमारे सामने आ गया, थर्ड पार्टी है, किस उनकी फैमिली है, जिस वजह से वो आपकी तरफ नहीं आ सकते। तो उन्होंने अपने दिमाग में ये डिसीज़न बना लिया है कि अब कुछ नहीं हो सकता। इस वक्त ये उनकी करंट फीलिंग आ रही है। आपके लिए गाइडेंस भी आज निकाल देती हूँ। आपके लिए गाइडेंस क्या है? आपके लिए गाइडेंस है कि अपने ऊपर ध्यान दें, थोड़ा सा घूमो फिरो, बाहर निकलो, दोस्त बनाएं, आप अपने आप को खुश रखने की कोशिश करो। जैसे ये आप देख रहे हैं इस कार्ड में एक लेडी कैसे मस्त है अपनी लाइफ में, अकेले भी खुश है। इस तरह से आपको रहना है। अगर वो पर्सन आपसे दूर हो चुका है, वो आपसे बात नहीं करना चाहता, वो इस रिलेशन को आगे नहीं लेके जाना चाहता, तो आपकी जिम्मेदारी ज़्यादा डबल हो जाती है अपने लिए कि आपको अब अपने लिए क्या करना है। ये है आपके लिए गाइडेंस कि एक बार सोचो समझो इस चीज़ को कि आपको अपने लिए अब क्या करना है। Love Messages मैं दे देती हूँ आपको।
उन देखिए यहाँ पे मैसेज आ रहा है, you always give me a shoulder to cry on. आप हमेशा देखो, जब भी वो परेशान होते थे ना, ऐसा दिखता है कि वो रोते हुए आपके पास ही आते थे, तो इसलिए वो वही बात कर रहे हैं कि आपने हमेशा उनको संभाला है, ठीक है। और आप उनके जोक्स पे बहुत हंसते हो और उनको ये भी पता है कि वो इतने फ़नी भी नहीं होते, लेकिन फिर भी आप उनके जोक पे हंसते हो, ठीक है। और वो आपको पाने के लिए, ये तो उनको दिख रहा है कि वो आपको पाने के लिए कुछ करना तो चाहते हैं। आपका जो बिहेवियर है, जो केयरिंग नेचर है ना, वो उसके लिए मर, मरना भी चाहते हैं, उनको ऐसा लगता है। अगर ये थर्ड पार्टी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, अगर नहीं होती तो आप दोनों के बीच में ये दूरियां भी नहीं होती। बड़ी मजबूरी है उनकी, इस वक्त आपसे दूर रहना पड़ रहा है उनको, ठीक है। आप उनको क्यूट नेम देते होगे, और ये भी वो बात आपको मैसेजेस में बता रहे हैं। और क्या बता रहे हैं कि आप शायद अभी भी उन, आपने गिव अप नहीं किया है, ठीक है। कुछ भी हो इस वक्त सिचुएशन में उनको अभी भी यही लग रहा है कि आपने जैसे अभी भी गिव अप नहीं किया, आप अभी भी इंतज़ार कर रहे हैं उनका, ये चीज़ उनको पता है। जिस तरह से आप उनको प्यार करते हो उनको वो चीज़ समझ में आती है। मैंने पहले भी बोला उनको पता है कि आप उनसे प्यार करते हो, यहाँ पे भी वही मैसेज दोबारा से निकल के आ रहा है। तो ये यही दिखाता है कि वो पर्सन आपसे बहुत प्यार करता है और आप उनसे प्यार करते हो, ये बात उनको अच्छी लगती है। जिस तरह से आप उनको प्यार करते हो ये भी उनको बहुत अच्छा लगता है। आप उनके चेहरे पे स्माइल ले आते होगे, ठीक है, आपको देख के स्माइल आ जाती है उनके फेस पे। ये वो मैसेज हैं आपको देना चाहते हैं, you make me complete, आप उनको कंप्लीट करते हो, ये वो मैसेज है आपको देना चाहते हैं। ये है पाइल वन वालों के लिए रीडिंग। लाइक कीजिए गाइस मेरी इस वीडियो को, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए ताकि इस तरह की रीडिंग आपको देखने को मिलती रहे। मिलती हूँ मैं आपको अपने नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। अब मैं पाइल टू वालों के लिए रीडिंग करूँगी। यह है पाइल टू, चलिए देखते हैं पाइल टू के लिए क्या आता है।
इस वक्त आपके जो पार्टनर हैं क्या सोच रहे हैं कि इस रिलेशन पे एक बार और काम करना चाहते हैं, एक बार और मौका देने के बारे में सोच रहे हैं, एक बार और कोशिश करने के बारे में सोच रहे हैं। अगर ये रीज़न ये रहा है कि फैमिली की वजह से आप फैमिली नहीं मानी, अलग हो गए हो, बट दिख रहा है कि अभी भी उनके दिल में आपको अपनी ज़िंदगी में पाने की इच्छा है, उनका सपना हो आप, तो अब उस सपने को पाने की वो अभी भी कोशिश कर रहे हैं। आपको लग रहा होगा कि उन्होंने कोशिश बंद कर दी, ऐसा भी दिख रहा है कि वो अपनी फैमिली को मना रहे हैं, हार्डवर्क कर रहे हैं। मुझे हार्डवर्क करता हुआ इंसान दिख रहा है यहाँ पे कि इस वक्त वो इस रिलेशन पे और काम करने के बारे में सोच रहे हैं। तो यह है इस वक्त उनका सोचना आपके लिए। आप उनकी डिज़ायर हो, उनको देखो आपके रिलेशन में मुझे कुछ तो प्रॉब्लम्स दिख रही हैं, ऑब्स्टेकल्स दिख रहे हैं, बार बार आ रहे हैं। शायद ऐसा भी है कि कभी कोई रीज़न होता है, कभी कोई रीज़न होता है, कभी कोई रीज़न होता है आपसे अलग हो जाने का। तो इन सब चीज़ों से मुझे दिख रहा है कि आप भी परेशान हो चुके हो और आपके पर्सन, पर्सन भी परेशान हो चुके हैं। यहाँ पे अब मैं दिल की बात बताती हूँ। उनके दिल में देखिए ऐसा भी दिख रहा है कि आपके अलावा कोई तो चीज़ है उनको इम्पोर्टेंट, या उनका करियर भी हो सकता है, या बाहर जाने का उनका कोई सपना है, वहाँ से लौट के आएंगे तब आपको हाँ बोलेंगे। इस वक्त ऐसा दिख रहा है। किसी टू ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड मुझे यही दिखा रहा है, उनके दिल में है कुछ, या तो एक तरफ उनकी फैमिली, एक तरफ आप हो, या मदर हैं आप हो, या कोई तो पर्सन है ऐसा, और वो चाहते तो हैं, दिल की बात करूं तो वो आपको चूज़ करना चाहते हैं, आपके साथ ज़िंदगी बिताना चाहते हैं, आपके साथ अपना फ्यूचर देख रहे हैं। उनके दिल में आपके साथ रहने की इच्छा है। हो सकता है उन्होंने आपको बोला भी हो कि वो आपके साथ कहीं घूमना चाहते हैं, अब्रोड जाना चाहते हैं, या उन्होंने आपको हनीमून में जाएंगे ऐसे भी बोला हो, ठीक है। यहाँ पे ये भी मुझे दिखता है कि उनके दिल में आपके साथ घूमने की इच्छा है, उनके दिल में आपके साथ रहने की इच्छा है, आपके साथ शादी करने की इच्छा है। अब मैं आपको बताती हूँ उनके दिमाग में क्या है, इस वक्त उनके दिमाग में क्या चल रहा है।
सी यहाँ पे भी ऐसे कार्ड है, यहाँ पे एट ऑफ पेंटिकल स्लो बहुत ज़्यादा चल रहा है। वो अपने करियर में भी पैसा बढ़ाने के बारे में सोच रहे हैं। ये उनका दिमाग है या ये भी है कि आपके पर्सन ने बोला है कि पहले वो अपना करियर बनाना चाहते हैं, फिर वो रिलेशनशिप की बात करेंगे। एक तो ये मैटर मुझे दिख रहा है ज़्यादातर लोगों के लिए, करियर आप दोनों के बीच में है। ये भी पॉसिबल है कि आप अलग अलग कंट्रीज से हैं, तो वो इन सब चीज़ों के बारे में सोच रहे हैं कि ये सब दूरियां कैसे ख़त्म करें, या तो वो ये भी सोच रहे हैं कि वो अपने करियर में ऐसे जल्दी ग्रो कैसे करें ताकि वो आपसे शादी कर सके। तो ये दो चीज़ें दिख रही हैं यहाँ पे। वेट कर रहे हैं किसी चीज़ का, और ज़्यादातर मुझे यही दिख रहा है कि आप दोनों के बीच में अगर वो पर्सन थर्ड पार्टी, अगर मैं बोलूँ कि फैमिली है, तो वो वेट कर रहे हैं उनके हाँ का कि वो फैमिली मान जाए, हाँ कर दे और झट से वो आपके पास आ जाए। यह उनके दिमाग में चल रहा है। अब मैं आपके लिए गाइडेंस भी निकाल देती हूँ। आपके लिए गाइडेंस क्या है पाइल टू वालों के लिए। देखिए, गाइडेंस आपको यही मिल रही है कि अभी आपको let go करना है, उनके पीछे अभी जाने की ज़रूरत नहीं है। आप चीज़ों को कंट्रोल करने की कोशिश मत करो। सबसे इम्पोर्टेंट बात, मैसेज आपके लिए ही आया है। इस सिचुएशन से अभी आपको let go करना है, उनको अपने हिसाब से हैंडल करने दो। आप उनको हैंडल करने की कोशिश मत करो, किसी को भी, किसी को कुछ बताने की कोशिश मत करो। इस वक्त सिर्फ और सिर्फ अपने ऊपर ध्यान दो और आगे बढ़ जाओ। जब होना होगा सही वक्त पे हो जाएगा। इस तरह की आपकी गाइडेंस है, उन पे ध्यान देने की आपको ज़रूरत नहीं है। अपने करियर पे ध्यान दो। कोई ऐसी चीज़ आप भी लेके आओ जिससे आपका डाइवर्ट हो मन उनसे। आप उनके जोक्स पे हंसते हो जबकि वो फनी भी नहीं होते, ऐसा वो मैसेज आपको देना चाहते हैं। ठीक है, आप उनको अप्रिशिएट करते हो, वो जो कुछ भी बोलते हैं। आपने शायद उनकी हर एक चीज़ को अप्रिशिएट किया है, समझा है। ठीक है, आपकी स्माइल उनको बहुत अच्छी लगती है, ये मैसेज है वो देना चाहते हैं आपको। और आपकी आंखों में उनको देख के या आपको देख के, आप एक दूसरे को देख के आपकी आंखों में जो स्पार्क आ जाता है, स्पार्कल, तो उसके बारे में वो बात कर रहे हैं कि वो चमक, आंखों की वो जो चमक है ना, उनका दिन बना देती है। You treat me like your prince और प्रिंसेस आप उनको प्रिंस या प्रिंसेस की तरह ट्रीट करते हो। और मैसेजेस देख लेते हैं क्या निकल के आता है आपके लिए। आपके लिए और मैसेजेस क्या है? You and me deal with every situation well उनको भरोसा है कि हम इस सिचुएशन से डील कर लेंगे, ठीक है? You love me आप उनसे प्यार करते हो, ये वो मैसेज है आपको देना चाहते हैं। गाइस लाइक कीजिए शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए मेरी इस रीडिंग को। देखो मैं इतने प्यार से आपके लिए रीडिंग बना के आ, लेके आती हूँ। आप कभी भी लाइक करना मत भूला कीजिए गाइस ठीक है? लाइक करना भी ज़रूरी है शेयर करना भी ज़रूरी है सब्सक्राइब तो आपने कर ही रखा है नहीं कर रखा है तो आप कर दीजिए ताकि इस तरह की वीडियो आपको देखने को मिले। मिलती हूँ मैं आपको अपने नेक्स्ट वीडियो पे तब तक के लिए bye bye take care. Pile three. आपके पर्सन इस वक्त क्या सोच रहे हैं? ठीक है एस ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। देखो, कुछ न्यू बिगिनिंग तो करने के बारे में सोच रहे हैं, आपके पास आने के बारे में सोच रहे हैं, ट्रैवल करने के बारे में सोच रहे हैं। ये लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप भी हो सकता है जो ट्रैवल की बात बीच में आ रही है। नई शुरुआत तो करना चाहते हैं, बिल्कुल इस वक्त कुछ तो सोच रहे हैं। वाओ द लवर्स, आपके यूनियन के बारे में सोच रहे हैं, आपसे शादी करने के बारे में सोच रहे हैं, आपको मिलने के बारे में सोच रहे हैं, आपसे प्यार करने के बारे में सोच रहे हैं, मिलके उनको क्या क्या करना है ये सब कुछ है वो प्लानिंग कर रहे हैं। और काफ़ी स्ट्रॉन्ग, काफ़ी पॉजिटिव फीलिंग्स आ रही हैं आपके लिए, जैसा कि हमारे पास द लवर्स की एनर्जीज है। तो ये मुझे यही दिखा रही है कि पैशन इस वक्त बहुत ज़्यादा है, उनके अंदर जोश बहुत ज़्यादा है आपके प्यार का। वो इस रिलेशन को आगे बढ़ाना चाहते हैं, कमिटमेंट तक लेके जाना चाहते हैं, ये वो प्लानिंग है कर रहे हैं, ठीक है। तो खुश हो जाइए, बिल्कुल भी स्ट्रेस लेने की ज़रूरत यहाँ पे मुझे नहीं दिख रही है, क्योंकि ये जो वॉन्ड्स के साथ मैंने देखा न्यू बिगनिंग, न्यू बिगनिंग कैसे करनी, क्या किस बारे में करनी है, शादी के लिए सोच रहे हैं आपके पर्सन आपके बारे में, ठीक है। बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, आप दोनों एक दूसरे को प्यार करते हो, उनको भरोसा है इस रिलेशन को वो आगे कमिटमेंट तक लेके जाएं, ये उनकी इच्छा है।
उनके दिल में क्या है? वैसे दिल की बात तो लवर से ही हमको समझ में आ गई है, उनके दिल में क्या चल रहा है। सी अगेन कम्युनिकेशन, बात करना चाहते हैं, मिलना चाहते हैं, दूरियों को ख़त्म करना चाहते हैं और वो बहुत जल्दी कर देना चाहते हैं। बहुत जल्दी वो आपके पास आने वाले हैं, आपको बात, आपसे बात करने वाले हैं, दिल की बात शेयर करेंगे, आपको सब कुछ अपने दिल का हाल बताएंगे। बेसब्री से हो रहे हैं आपके पार्टनर इस वक्त। बहुत जल्दी ही आप दोनों के बीच में बात होने वाली है, आजकल में ही आपकी बात हो जाएगी उनसे, ठीक है। और वो अपनी प्लानिंग के बारे में भी आपको बताएंगे, मिलने के लिए बोलेंगे, ये भी पॉसिबल है। उनके दिमाग में क्या है ये भी देख लेते हैं, उनके दिमाग में क्या चल रहा है। देखिए, दिमाग में ये चल रहा है कि पास्ट में कुछ तो उन्होंने बार-बार ऐसी गलतियां की हैं, आपको छोड़ के चले गए हैं, जिनका उनको बहुत अफसोस है, ठीक है। उनको वो एहसास है इस चीज़ का कि उन्होंने पास्ट में गलतियां की हैं और बार-बार की हैं, अब वो गलतियां नहीं दोहराना चाहते हैं, अब वो इन सब चीज़ों को ख़त्म कर देना चाहते हैं, आप दोनों के बीच में आई हुई दूरियों को ख़त्म कर देना चाहते हैं। ये है उनकी दिमाग की बात। आपके लिए गाइडेंस क्या है, आज मैं आपको गाइडेंस भी देती हूँ, आपको क्या करना है। देखिए, आपको अगर बिल्कुल अगर अंदर फियर है ना, थर्ड पार्टी है, ये है, वो है, तो ये सब यूजलेस चीज़ें आपको ख़त्म करनी चाहिए। ओवर इमोशनल हो रहे हो आप, ठीक है, आप शायद डाउट करने लगे और शक करते हो अपने, अ, पार्टनर के ऊपर, तो शक करना आप छोड़ दीजिए। ये है आपके लिए गाइडेंस। उदास होने की ज़रूरत नहीं है, कौन अच्छा है कौन बुरा, इस वक्त टेंशन मत लो, वो पर्सन बहुत जल्दी आपकी लाइफ में आने वाला है। इस चीज़ को देख के अभी मेरे दिमाग में एक बात आई है, शायद ये आपसे ही रिलेटेड है, तो मैं वो बात आपको बता देना चाहती हूँ। अभी जैसे कि मैसेज चैनल हो रहा है कि अगर आपके अंदर ऐसी कोई एनर्जी है एडिक्शन वाली कि मुझे तो ये बंदा चाहिए ही चाहिए, नहीं तो मैं जी नहीं पाऊँगा, जी नहीं पाऊँगी, तो ऐसी एनर्जी से आपको बाहर निकलना है। अगर आपको लगता है कि ये प्यार में होता है, ये प्यार में नहीं होता, ये होती है नेगेटिव एनर्जीज जिसको हम एडिक्शन कहते हैं, तो अपने इस एडिक्शन पे भी आप काम कीजिए। क्योंकि मेरे पास ऐसे भी आते हैं कि रीडिंग के बाद भी कभी-कभी कुल मैसेजेस करते रहते हैं, लोग रोते रहते हैं, मु-, मुझे चाहिए, मुझे चाहिए, मुझे चाहिए, बट मैं उनको कंसोल भी नहीं कर पाती हूँ क्योंकि मेरे पास उतना होता भी नहीं कि मैं रिप्लाई क्या दूँ उनको, एक ही बात मैं कितनी बार समझाऊँ।
क्योंकि मैं सब एक बार सेशन में सब कुछ अच्छे से गाइड कर देती हूँ, फिर चाहे पाँच दस मिनट आगे पीछे भी हो जाता है, मैं उसकी भी नहीं टेंशन लेती हूँ। बट येस, अगर आप एडिक्शन में हैं, है ना, रीडिंग के बाद भी कई बार लोग करते हैं ना बार बार मैसेजेस करके, आपको नहीं पता हम लोगों को कितना सफ़र करना पड़ता है आपके इस एटीट्यूड की वजह से, आपके एडिक्शन की वजह से। आप रिलीज़ नहीं करते हो अपनी नेगेटिविटी, बोलने के बाद भी, गाइडेंस देने के बावजूद भी आप नहीं समझते हो। तो कभी-कभी मुझे ऐसा होता है, मैं इतनी परेशान हो जाती हूँ इस तरह के मैसेजेस से, एक ही बात कोई बार-बार कैसे बोले, ठीक है। तो आपको ध्यान देना है कि अगर आप ऐसा कुछ कर रहे हैं तो ये आपकी नेगेटिविटी है, इसको रिलीज़ कीजिए। ऐसी एनर्जीज किसी को भी नहीं पसंद होती है। अगर मैं फिर आपसे बात नहीं करूँगी तो आप सोचिए कि आपके पार्टनर का आप क्या हाल कर देते होगे, रो रो के बार बार मुझसे दूर मत जाना, मुझे छोड़ मत देना, एकदम बेचारी टाइप का, है ना। हमको ऐसा कभी किसी के साथ नहीं करना चाहिए, मेरे साथ भी नहीं करना चाहिए आपको। सीरियसली, आप नहीं पता कि हमको कितनी प्रॉब्लम होती है, कितना सफ़र करना पड़ता है आपके इस बिहेवियर की वजह से, ठीक है। तो आपको इस एनर्जी से लेट गो करना है ताकि आपका पार्टनर भी आपके साथ शांति से रह सके। ये इम्पोर्टेंट सच में मैसेज था, क्योंकि लोग समझते नहीं हैं, उनको लगता है वो प्यार में हैं, बट उनको फ़र्क ही नहीं पता है कि वो प्यार में नहीं है, एडिक्शन में आ चुके हैं, उनका प्यार अब सरदर्द हो गया है, तो थोड़ी सी हीलिंग कर लें। काफ़ी परेशान हो जाते हैं हम सच में, कभी-कभी ऐसा ही होता है मेरे साथ, सच में डेली होता है। आपको नहीं पता कि हम क्या-क्या फेस करते हैं लाइफ में, हमारी भी पर्सनल लाइफ होती है, कितनी डिस्टर्ब होती है हमारी लाइफ, कि आप सेशन के बाद भी पूछते रहते हैं एक ही सवाल को बार-बार, बताओ, नहीं रिप्लाई करो, रिप्लाई करो, रिप्लाई करो, रिप्लाई करो। है तो हम भी इंसान हैं ना, कभी बहुत परेशान हो जाते हैं सच में, सीरियसली। हम भी थकते हैं, हमको भी रेस्ट चाहिए, हमको भी अपना माइंड शांत रखना है। आप ना तो खुद अपना माइंड शांत रहने देते हो, ना ही सामने वाले का, ठीक है। हमको इन सब चीज़ों पे ध्यान देने की ज़रूरत है। एक ही बात कोई बार-बार नहीं समझा सकता, मेरे लिए तो बहुत मुश्किल है, फिर मुझे कई बार बोलना पड़ता है। मैं चाहती हूँ कि लोग खुद समझ जाएं कि हमको ऐसा नहीं करना किसी के भी साथ। ये एक तरह से टॉर्चर ही हो जाता है सामने वाले को।
देखो, आपकी आँखों में जो स्पार्कल उनको दिखाई देता है, ये उनका दिन बना देती है, आपकी आँखों की चमक, ठीक है, उनका दिन बन जाता है। यहाँ पे है, ठीक है, वो आपको देखो, आपको याद करने से रोक नहीं सकते हैं, वो आपको प्यार करने से नहीं रोक सकते हैं, ये बात वो आपको कहना चाहते हैं, ठीक है। Your dream are my dream, आपका ड्रीम मेरा ड्रीम है, आपका सपना मेरा सपना है, यानी कि आप जैसे उनको शादी करना चाहते हो वो भी आपसे शादी करना चाहते हैं। तो आपको पीस लेके आना है अपने अंदर, तब रिलेशन अच्छे बनते हैं, ठीक है। आपके अंदर भी पीस होना चाहिए, आपके अंदर इनसिक्योरिटी नहीं होनी चाहिए, आपके अंदर डर नहीं होना चाहिए, तब आप कहना कि आपको प्यार है। आपके प्यार पे अगर आपको भरोसा है, तो जितना स्ट्रॉन्ग भरोसा आपको प्यार पे होगा ना, उतनी ही जल्दी आपका पार्टनर आपके पास आएगा, क्योंकि उसको भी आपके साथ अच्छा लगेगा रहना। एडिक्शन वाला प्यार वो प्यार नहीं होता। आप उनको अप्रिशिएट करते हो, ठीक है, हर चीज़ को लेके उनको, मतलब कोई भी वो काम करते हैं, आपने हमेशा उस काम को अच्छा ही बोला है, आप उनके जोक पे हंसते हो, चाहे वो उतने फनी नहीं होते, और आप उनकी केयर करते हो, ये बात उनको पता है। और अगर आपकी बात नहीं होती है, देखिए वो तो उनको भी अच्छा नहीं लगता, वो भी ऐसा फील करते हैं जैसे कि वो बीमार है। You trust me, आपको उन पे ट्रस्ट है। You make me better than anyone else, आपने उनको अच्छा बनाया है, ठीक है, ये वो बात आपको कहना चाहते हैं। आप उनको अच्छे से जानते हो, कोई उनको उतना अच्छे से नहीं जानता। तो यह मैसेज आपके पर्सन की तरफ से। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे इस चैनल को, ताकि इस तरह की वीडियो आपको आगे भी देखने को मिलते रहे, ठीक है। मिलती हूँ मैं आपको अपने नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।